हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत अच्छी टिप्स लेके आई हूँ लहसुन को छीलने से संबंधित। तो ये देखिए, मैं आपको तीन टिप बताऊँगी इसके लिए। तो फ़र्स्ट टिप मेरी है, हम एक बर्तन को गर्म करेंगे, वो आप तवा भी ले सकते हैं या कढ़ाई भी ले सकते हैं, और उसमें लहसुन की कलियों को दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। दो मिनट से भी कम टाइम के लिए रोस्ट कर लेंगे और फिर गैस ऑफ़ करके हम इन्हें जब पील आउट करेंगे तो ये बहुत इजीली हमसे छिलती चली जाएँगी। ये देखिए कितनी जल्दी छिलती हैं लहसुन की कलियाँ। और कई बार ऐसा होता है ना कि घर में बहुत सारी क्वांटिटी में लहसुन की ज़रूरत होती है तो उस टाइम पे ये वाली टिप बहुत काम आती है। आप इस पर काफ़ी सारे लहसुन एक साथ रख सकते हैं तवे पे या कढ़ाई में और फिर उनको जल्दी जल्दी पील आउट कर देंगे। तो काफ़ी सारी क्वांटिटी में हम इकट्ठा कर लेंगे लहसुन। तो ज़रूर ट्राई करें आप एक बार मेरी ये टिप। मेरी सेकंड टिप है लहसुन छीलने के लिए माइक्रोवेव से संबंधित। तो हम लहसुन की कलियों को माइक्रोवेव की प्लेट पर रख देंगे और इसको माइक्रोवेव में हम 10 सेकंड के लिए लगा देंगे। केवल 10 सेकंड्स के लिए ये काफ़ी अच्छे से पील हो जाएँगी फिर। ये देखिए टेन सेकंड्स हो गए हैं और अब मैं आपको छील के दिखाती हूँ इन्हें। ये कितनी जल्दी छिल रहे हैं, जैसे मटर छीलते हैं ना हम, बिल्कुल उसी की तरीके से हम बहुत जल्दी जल्दी इनको पील आउट कर देंगे और सारे लहसुन हमारे तैयार हो जाएँगे कुक करने के लिए। ये देखिए, मेरी टिप नंबर तीन है, एक पानी लें कटोरी में या बाउल में और उसमें लहसुन को भिगो दें दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद आप उसको छीलेंगे तो वो बहुत आराम से छिलते चले जाएँगे। बस ऊपर का जो हार्ड वाला हिस्सा होता है ना, बस वो हमें चाकू से हटाना होगा और उसके बाद ये ऐसे ही छिलते चले जाएँगे। तो आपको तीनों में से जो भी टिप अच्छी लगी हो आप उसको यूज़ करें और मुझे बताइए कि आपको कौन सी टिप ज़्यादा अच्छी लगी। और मेरे चैनल पर आने के लिए और वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू सो मच. आपको अच्छी लगी हो मेरी वीडियो तो आप आगे शेयर करें अपने फ्रेंड्स में और फुल सपोर्ट दें। Thank you so much.